नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं तृप्ति। अपने ऐशो आराम और लालच के चलते bollywood एक्ट्रेस Jacqueline Fernandez पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। 200 करोड़ की महाठगी के केस में Jacqueline Fernandez अब बुरी तरह से फंस गई हैं। इतनी बड़ी महाठगी का यह भारत के इतिहास में शायद पहला मामला होगा जो कि जेल से हुई है। Jacqueline Fernandez इस मामले में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट और दिल्ली पुलिस की इकोनॉमिक ऑफेंस विंग के निशाने पर शुरू से ही हैं। वो इसलिए क्योंकि मामले के मुख्य आरोपी sukesh Chandrashekar से Jacqueline Fernandez के न सिर्फ लिंक्स मिले हैं बल्कि उसके साथ नजदीकियों के चलते जैकलिन को सुकेश से करोड़ों के तोहफे की जानकारी भी सामने आई है। अब जानते हैं कि Jacqueline Fernandez इस पूरे मामले में कैसे फंसी और क्या वजह है कि उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। कल Jacqueline Fernandez को मुंबई एयरपोर्ट से उस समय हिरासत में ले लिया गया जब वो अपनी फिल्म की शूटिंग के सिलसिले में दुबई की फ्लाइट में बोर्ड कर चुकी थीं और उन्हें वहां से वापस निकाला गया। दरअसल ED ने Jacqueline Fernandez के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया था। लुकआउट नोटिस उसके लिए जारी किया जाता है जिसके किसी आरोप में शामिल होने के सबूत मिलते हैं और वो जांच एजेंसियों से सहयोग नहीं करता और उसके देश से भागने का खतरा रहता है। तो ये लुकआउट नोटिस जैकलिन के खिलाफ जारी किया गया था। Jacqueline Fernandez को ED ने इससे पहले तीन बार समन भी भेजा था जिसमें वो पेश नहीं हुई थी, जिससे कि 200 करोड़ की महाठगी के आरोपी sukesh Chandrashekar के साथ संबंधों की जानकारी के बारे में पूछताछ की जा सके। लेकिन जैकलिन तीनों बार पेश नहीं हुई। जैकलिन के अलावा एक और bollywood की एक्ट्रेस नोरा फतेही हैं, उन्हें भी बुलाया गया था। उसने तो ED के सामने पेश होकर अपना बयान भी दर्ज करवाया था। लेकिन जैकलिन कभी शूटिंग का बहाना बनाकर तो कभी किसी और वजह का हवाला देकर पिछले बार तीन बार ऐसा हो चुका है कि वो पेश नहीं हुई है बुलाने के बावजूद, समन भेजने के बावजूद, और इसीलिए उनके खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया था। लेकिन सवाल यही था कि आखिर जैकलिन जांच एजेंसियों के सामने पेश क्यों नहीं हो रही है, वो उनसे कतरा क्यों रही है और किस शक के आधार पर जांच एजेंसियों को उसके खिलाफ लुकआउट नोटिस तक जारी करना पड़ गया और नौबत यहां तक पहुंच गई कि मुंबई एयरपोर्ट से जैकलिन को हिरासत में लेना पड़ा। तो sukesh Chandrashekar और Jacqueline Fernandez के रिश्ते की कहानी बेहद अजीब सी है। इस कहानी से पहले आपको संक्षेप में sukesh Chandrashekar के बारे में बता दूं। कर्नाटक के बेंगलोर का रहने वाला चंद्रशेखर कथित रूप से ब-, बताया जाता है कि 17 साल की उम्र से ही लोगों को ठगना शुरू कर चुका था और उसके काले कारनामों की शुरुआत बेंगलोर से हुई और कुछ ही समय में चेन्नई तक पहुंच गया।
चंद्रशेखर को बालाजी के नाम से भी जाना जाता है। उसने नौकरी दिलाने के नाम पर कई लोगों को चूना लगाया। खबर है कि खुद को राजनेता का रिश्तेदार बताकर उसने 100 से ज्यादा लोगों से 75 करोड़ रुपए तक की धोखाधड़ी की है। 2017 के चुनाव आयोग रिश्वत मामले में चंद्रशेखर को एक होटल से गिरफ्तार कर तिहाड़ जेल ले जाया गया था। आरोप था कि उसने दो पत्तियों वाले चुनावी चिन्ह के मामले में आयोग के अधिकारियों को रिश्वत देने के लिए एआईएडीएमके, जो कि जयललिता की पार्टी थी, उनके नेता टीटीवी दिनाकरण से रुपए लिए थे और ये कहा जा रहा था कि उसने एआईएडीएमके गुट को चुनावी चिन्ह दिलाने के लिए 50 करोड़ रुपए में डील की थी। गिरफ्तारी के वक्त उसके पास से करीब 1 करोड़ 30 लाख रुपए बरामद हुए थे। सुकेश के तिहाड़ जेल में बंद होने के बाद ये खबरें आई थी कि हवालात में होने के बाद भी वो करोड़ों रुपए की वसूली का रैकेट चला रहा है। नया मामला फोर्टिस प्रमोटर शिविंदर सिंह की पत्नी अदिति एस सिंह की शिकायत पर दर्ज किया गया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि वो 200 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का शिकार हुई हैं। उन्होंने बताया था कि कॉल करने वाले शख्स ने खुद को कानून मंत्रालय का अधिकारी बताया था और उनके पति को जमानत दिलाने का वादा किया था। दिल्ली पुलिस की इकोनॉमिक ऑफेंस ने अदिति सिंह की शिकायत पर यह मामला दर्ज कर लिया। एक पुलिस अधिकारी ने जानकारी दी कि मामले की जांच के बाद यह पता चला था कि इसके पीछे का मास्टरमाइंड sukesh Chandrasekhar है, यानी वो ही जेल से नाम बदलकर फोन करता था। जब इस मामले की जांच की जा रही थी तो तिहाड़ के अंदर से मोबाइल के जरिए जिन लोगों के संपर्क में सुकेश था, उनमें दो नाम bollywood की एक्ट्रेसेस Jacqueline Fernandez और नोरा फतेही के भी थे। जैकलिन और नोरा शुरुआती पूछताछ में शामिल भी हुई और खुद को विक्टिम बताने लगी। इनका कहना था कि ये सीधे तौर पर sukesh Chandrashekar को नहीं जानती थी और इनके साथ धोखा हुआ और ये भी ठगी का ही शिकार हुई। लेकिन इसके बाद जैकलिन सम्मन भेजने के बाद भी पूछताछ के लिए पेश नहीं हुई। अब इस मामले में ED ने चार्जशीट दाखिल कर दी है। उसमें Jacqueline Fernandez और sukesh Chandrashekar को लेकर बेहद चौंकाने वाले खुलासे हैं। जिस sukesh Chandrashekar को जैकलिन ना जानने की बात कर रही थी, उस sukesh Chandrashekar के साथ करोड़ों रुपए के लेन देन के सबूत ED को मिले हैं। ED की चार्जशीट के मुताबिक इसी साल जनवरी से सुकेश और जैकलिन के बीच बातचीत शुरू हुई थी और ध्यान देने वाली बात यह है कि सुकेश उस समय तिहाड़ जेल में था। सुकेश अपनी असली पहचान छिपाकर किसी बड़ी पर्सनालिटी के नाम से जैकलिन को कॉल किया करता था। ED के पास सुकेश के 2 दर्जन से ज्यादा कॉल रिकॉर्ड्स हैं जिसमें वो जैकलिन से बात करता था। इस बीच जमानत मिलने पर sukesh Chandrashekar ने Jacqueline Fernandez के लिए मुंबई से दिल्ली और फिर दिल्ली से चेन्नई के लिए चार्टर्ड फ्लाइट्स बुक की। चार्जशीट के मुताबिक सुकेश ने जमानत पर बाहर रहते हुए चार्टर्ड फ्लाइट्स पर 8 करोड़ रुपए खर्च किए।
ED के मुताबिक सुकेश और जैकलिन चेन्नई के एक होटल में रुके। उस होटल में ली गई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा कि जैकलिन sukesh Chandrasekhar को नहीं जानती हैं, बल्कि दोनों के बीच बेहद करीबी रिश्ते साफ नजर आ रहे हैं। और ये तस्वीरें अप्रैल से जून के बीच की बताई जा रही हैं, जब सुकेश जमानत पर था। अक्टूबर में आपको याद होगा कि सुकेश के वकील ने यह बताया था कि सुकेश और जैकलिन रिलेशनशिप में थे। तब जैकलिन के प्रवक्ता ने इस दावे को सिरे से खारिज कर दिया था। जैकलिन के प्रवक्ता ने साफ शब्दों में कहा था कि Jacqueline Fernandez का सुकेश या उनकी पत्नी लीना मारिया पॉल से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, लेकिन तस्वीरों ने जैकलिन की झूठ की कलई खोल दी। वो तस्वीरें बहुत वायरल हुई थी, एक होटल के बाथरूम के अंदर की थी और सेल्फी थी। कमाल की बात यह है कि bollywood की टॉप एक्ट्रेस Jacqueline Fernandez एक आरोपी के साथ चेन्नई के होटल में थी और सेल्फी ले रही थी और उन्हें यह नहीं पता था कि वो है कौन। क्या बिना किसी जानकारी के इतनी बड़ी एक्ट्रेस किसी के भी साथ होटल में चली जाती है? वैसे मैं आपको बता दूं कि sukesh Chandrasekhar शादीशुदा है और उसकी पत्नी लीना मारिया पॉल भी एक एक्ट्रेस है और ठगी के धंधे में अपने पति की पार्टनर भी है। ये बंटी बबली की जोड़ी मिलकर लोगों को करोड़ों का चूना लगाती थी। 200 करोड़ की ठगी में भी सुकेश की पत्नी लीना सह आरोपी है। ED की चार्जशीट में लिखा है कि सुकेश ने जैकलिन के रिश्तेदारों को भी कई बार अच्छी खासी रकम भिजवाई। अब सवाल यह है कि जैकलिन पर आखिर गिरफ्तारी की तलवार क्यों लटक रही है और अगर Jacqueline Fernandez पर शक है तो कल हिरासत में लेने के कुछ ही घंटों बाद उसे जाने क्यों दिया गया? तो पहली बात कि जैकलिन को एयरपोर्ट पर इसलिए रोका गया था जिससे वो विदेश ना जा सके, क्योंकि उसके खिलाफ लुकआउट नोटिस है। उसे ED के समन को हल्के में लेने के नुकसान बताए गए वहां पर बैठाकर, और 8 दिसंबर को पेश होने का समन दिया गया है कि दिल्ली के ED ऑफिस में आइए और अपना बयान दर्ज करवाइए और वो जो सवाल पूछे उनके जवाब दीजिए। अब इसमें शामिल ना होना कितना भारी पड़ सकता है ये जैकलिन को उस वक्त समझ में आ गया होगा जब दुबई के फ्लाइट से उन्हें उतार लिया गया। अब बात यह है कि जैकलिन पर गिरफ्तारी की तलवार क्यों लटक रही है? वो इसलिए कि इस पूरे मामले में जैकलिन के बयान और सबूत आपस में मेल नहीं खा रहे। यानी जांच एजेंसियों को शक है कि जैकलिन झूठ बोलकर एजेंसी को गुमराह करने की कोशिश कर रही हैं। पहला झूठ बोला कि वो इस मामले में खुद ठगी की शिकार हैं, जबकि sukesh Chandrasekhar से उसने 10 करोड़ से ज्यादा के तोहफे लिए हैं। दूसरा झूठ बोला कि sukesh Chandrasekhar को वो जानती ही नहीं है, जबकि चेन्नई के होटल में ली गई दोनों की सेल्फी साफ करती है कि वो न सिर्फ sukesh Chandrasekhar को जानती है बल्कि दोनों बेहद करीबी रहे हैं। तीसरी बात यह कि शुरुआती पूछताछ के बाद भी जब 3 बार समन भेजा गया तो वो पेश क्यों नहीं हुई। चौथी बात कि लुकआउट नोटिस जारी होने के बाद भी वो विदेश क्यों जा रही थी? क्या जांच से बचने के लिए देश से भागने का इरादा था? चौथी बात, आखिर sukesh Chandrasekhar जैकलिन के रिश्तेदारों को पैसे क्यों भेजता था?
जैकलिन एक श्रीलंकन है, उनके कई रिश्तेदार श्रीलंका में भी रहते हैं और दूसरे देशों में भी। क्या ठगी का पैसा हवाला के जरिए ठिकाने लगाने में जैकलिन उसकी मदद कर रही थी? जाहिर सी बात है कि जांच एजेंसियों के पास जैकलिन के खिलाफ कई सबूत हैं और जैकलिन का बार-बार जांच से भागना इशारा करता है कि वो जानती हैं कि वो बुरी तरह फंस सकती हैं। ऐसे में जैकलिन 8 दिसंबर को जब ED के सामने पेश होगी तो गिरफ्तारी का डर साथ में होगा। अगर ED के सवालों का जैकलिन संतोषप्रद जवाब नहीं दे पाती हैं और उनके ऊपर शक की सुई जाती है या सबूतों के साथ उनके बयान मैच नहीं करते हैं तो ED उन्हें गिरफ्तार कर सकती है। वैसे आपको बता दूं कि Jacqueline Fernandez Salman Khan की बेहद फेवरेट एक्ट्रेसेस में से एक हैं। फिल्मी रिपोर्ट्स की माने तो पहले लॉकडाउन के दौरान वो 2 महीने तक Salman Khan के साथ उनके फार्म हाउस पर रही थी। वो Salman Khan के आने वाले Dabangg tour का भी हिस्सा थी। लेकिन 200 करोड़ की ठगी के मामले में नाम आने के बाद खबर आ रही है कि Salman Khan ने जैकलिन को टूर से हटा दिया है और खुद भी दूरियां बना ली हैं। यानी जिस Salman Khan के नाम पर इन दिनों वो bollywood में बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हथिया रही थी, वो भी अब हाथ से छूटते जा रहे हैं। और ऐशो आराम और अपने लालच के चक्कर में महाठग से रिश्ता बनाना अब जैकलिन को बहुत महंगा पड़ रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें।